नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। अभी तक की सारी बड़ी और जरूरी खबरें हम आपके लिए लेकर आए, तो चलेंगे एक एक बड़ी खबर की ओर। लेकिन उससे पहले अगर आप China को पूरे देश के सामने झुकते हुए देखना चाहते हैं दोस्तों और मानते हैं कि Modi ji है तो हर चीज मुमकिन है, तो अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। चलते पहली बड़ी खबर की ओर, जहां आपको बताएंगे दोस्तों कि चीनी सैनिकों को अब उनकी भाषा में देगा जवाब आईटीबीपी के जवान। जी हां दोस्तों, बताएंगे कैसे, उससे आगे बताएंगे जहां पर Bharat ने दिया पाकिस्तान को दो टुक जवाब। जी हां दोस्तों, चीन सीमा विवाद पर कही है बड़ी बात, बताएंगे दोस्तों आपको क्या कही। साथ ही आपको रेलवे से जुड़ी खबरें बताएंगे जहां पर रेलवे के टाइम टेबल में बदलाव होने वाला है, जिसको लेकर 300 और ट्रेनें रद्द हो सकती है दोस्तों, तो बताएंगे वो कौन सी ट्रेनें हैं। साथ ही अब LIC आपको देगा घर बनाने का मौका। जी हां दोस्तों, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक और अंत में इस वीडियो को पूरे Bharat में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलते पहली बड़ी खबर की ओर, जहां आपको बता दें कि आईटीबीपी के जवान चीनी सैनिकों को अब उन्हीं की भाषा में देंगे जवाब। जी हां दोस्तों, गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ हिंसक झड़प के बाद से ही Bharat हर तरीके से तैयार रहना चाहता है। हाल ही के दिनों में सीमा पर Bharat की तरफ से हथियारों की तैनाती बढ़ाई गई है। इसके साथ ही अब आईटीबीपी चीन के सैनिकों को उनकी भाषा में जवाब देने की भी तैयारी कर रहा है। दरअसल ITBP line of actual control के फ्रंट लाइन पर डिफेंस के तौर पर तैनात होती है। जब भी चीनी सैनिक घुसपैठ करते हैं तो सबसे पहले आईटीबीपी से ही इनका मुकाबला होता है। हालांकि इस मुकाबले के दौरान चीनी सैनिक की भाषा को लेकर भारतीय जवानों को दिक्कत जरूर आती है। यही वजह है कि कई बार चीन के बर्ताव को हमारे जवान समझ नहीं पाते हैं, लेकिन अब LAC पर तैनात हर भारतीय जवान चीन को उसी की भाषा में जवाब दे सकेगा। जी हां दोस्तों, गलवान में चीन के साथ हुई खूनी झड़प के बाद ये तय हुआ है कि अब भारतीय जवान चीनी भाषा समझकर उनके जवानों की मंशा पहले ही डिकोड कर लेंगे। यही वजह है कि मसूरी स्थित आईटीबीपी एकेडमी में आईटीबीपी के कमांडर को चीन की भाषा मंदारिन सिखाई जा रही है। तो दोस्तों, अगर आप मानते हैं कि ये बिल्कुल सही उपाय है जो Bharat करने जा रहा है और China के हर मंसूबों को पहले से ही समझकर नाकामयाब कर सकता है हमारे Bharat के सैनिक, अगर आप भी मानते हैं बिल्कुल सही उपाय है तो comment सेक्शन में दोस्तों जरूर लिखकर बताइएगा। और आप किस प्रकार से भारतीय सैनिकों के साथ खड़े हैं दोस्तों बताइएगा जरूर, ताकि आपकी बात सैनिक अगर देखे तो उनका मनोबल बढ़े। एक और खबर की ओर चले तो बांग्लादेश के सामने इमरान खान ने उठाया कश्मीर का मुद्दा।
Bharat ने दिया जवाब, चीन सीमा विवाद पर भी दो टूक कहा। जी हां दोस्तों, चीन के साथ सीमा विवाद पर विदेश मंत्रालय ने कहा है कि सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति और स्थिरता बनाए रखना हमारे द्विपक्षीय संबंधों का आधार है। विदेश मंत्रालय ने यह भी उम्मीद जताई है कि चीन तनाव को पूरी तरह से कम करने के लिए गंभीरता से काम करेगा। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने गुरुवार को कहा कि Bharat चीन सीमा मामले पर सलाह और समन्वय के लिए एक और बैठक जल्दी होने की संभावना है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि Bharat वास्तविक नियंत्रण रेखा का पालन करने और उसका सम्मान करने के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है और वह यथास्थिति में बदलाव के किसी भी प्रयास को स्वीकार नहीं करेगा। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की ओर से बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना से बातचीत के दौरान जम्मू कश्मीर का मुद्दा उठाए जाने पर विदेश मंत्रालय ने कहा, बांग्लादेश के साथ हमारा रिश्ता ऐतिहासिक और समय पर परखा हुआ है। हम उनके अडिग स्टैंड की तारीफ करते हैं कि जम्मू कश्मीर और यहाँ की सभी गतिविधियां Bharat का अंदरूनी मुद्दा है। उन्होंने हमेशा यही स्टैंड लिया है। ऐसे में दोस्तों, अगर आप मानते हैं कि Bharat ने सही करारा जवाब दिया है पाकिस्तान को, तो जरूर बताइएगा। और आप किस प्रकार से पाकिस्तान को जवाब देना चाहेंगे दोस्तों, comment सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा। एक और खबर की माने तो भारतीय अमेरिकी निक्की हेली ने कहा, चीन को एक खतरे के तौर पर देखते हैं डोनाल्ड ट्रंप। जी हां दोस्तों, ये बड़ा खुलासा किया है निक्की हेली ने। रिपब्लिकन नेता एवं भारतीय अमेरिकी निक्की हेली ने कहा कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप चीन को एक खतरे के रूप में देखते हैं और वो नवंबर में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में ट्रंप को पुनः निर्वाचित कराने के लिए कड़ी मेहनत करेंगी। अमेरिका Bharat व्यवसाय परिषद यानी USIBC द्वारा आयोजित वार्षिक Bharat विचार शिखर सम्मेलन को डिजिटल माध्यम से संबोधित करते हुए हेली ने बुधवार यानी 22 जुलाई को कहा कि चीन द्वारा अमेरिका के लिए पेश किया जा रहा खतरा नवंबर के राष्ट्रपति चुनाव का एक प्रमुख मुद्दा होगा। जी हां दोस्तों, तो ये बड़ी बात कही गई है हेली की ओर। ऐसे में आप China को किस नजर से देखते हैं दोस्तों, जरूर बताइएगा comment सेक्शन में लिख के। एक और खबर की माने तो FBI ने चीन पर लगाया ये गंभीर आरोप, तो बदले में चीन ने दी कड़ी कार्रवाई की चेतावनी। जी हां दोस्तों, ये भी एक बड़ी खबर आ रही है। ह्यूस्टन में चीन का कॉन्सुलेट जबरन बंद करवाए जाने के बाद चीन और अमेरिका में तनाव अब और भी ज्यादा बढ़ गया है। ये कहा जा रहा है कि संघीय अधिकारी वीजा फ्रॉड की आरोपी एक चीनी वैज्ञानिक को तलाश कर रही है, जिसके बारे में उनका कहना है कि चीन ने उसे सैन फ्रांसिस्को के चीनी कॉन्सुलेट में छुपा रखा है। CNN के मुताबिक प्रोसिक्यूटर्स का आरोप है कि तेंग जुआन ने अमेरिका में एंट्री पाने के लिए अपने चीनी मिलिट्री कनेक्शन के बारे में झूठ बोला और तब से उसने गिरफ्तारी से बचने के लिए वेस्ट कोस्ट डिप्लोमेटिक मिशन में शरण ले रखी है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें जिसको लेकर जवाबी कार्रवाई में चीन ने धमकी दी। इस बीच चीन की सरकारी मीडिया चीन भर में फैले तमाम अमेरिकी डिप्लोमेटिक मिशंस में किसी एक को बंद करने की संभावना की तरफ इशारा कर रही है। जी हां दोस्तों, तो चीन भी पूरी तरह से बौखलाता हुआ और झल्लाता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप भी मानते हैं इसी प्रकार से China को झुकाना चाहिए तो अपनी राय जरूर दीजिएगा। एक और खबर की माने तो जो बाइडन ने डोनाल्ड ट्रंप को बताया देश का पहला नस्लीय राष्ट्रपति। जी हां दोस्तों, अमेरिका में नवंबर में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी के संभावित उम्मीदवार जो बाइडन ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को देश का पहला नस्लीय राष्ट्रपति बताया है। सेवा कर्मचारी अंतर्राष्ट्रीय संघ द्वारा आयोजित एक ऑनलाइन कार्यक्रम में उन्होंने ये बयान दिया। कार्यक्रम के दौरान जब एक व्यक्ति ने कोरोना वायरस को लेकर नस्लवाद और राष्ट्रपति के इसे चीनी वायरस बताने के संदर्भ में शिकायत की तो बाइडन ने ट्रंप की आलोचना की और नस्लवाद फैलाने के लिए उन पर निशाना साधा। पूर्व उपराष्ट्रपति ने कहा, वो जिस तरह से लोगों से उनके रंग, उनके राष्ट्र को देखकर व्यवहार करते हैं, ये बहुत ही दुखद बात है। उन्होंने कहा, किसी भी राष्ट्रपति ने कभी ऐसा नहीं किया, कभी नहीं। किसी रिपब्लिकन राष्ट्रपति ने भी ऐसा नहीं किया, किसी डेमोक्रेटिक राष्ट्रपति ने भी ऐसा नहीं किया। हमारे यहाँ नस्लीय लोग हैं, उन्होंने राष्ट्रपति बनने की भी कोशिश की, वह पहले हैं जो बन पाए। बाइडन ने कहा कि ट्रंप नस्लवाद का इस्तेमाल वैश्विक महामारी से निपटने की नाकामियों को छुपाने के लिए कर रहे हैं। ऐसे में दोस्तों आप किन के साथ है, जो बाइडन या डोनाल्ड ट्रंप के साथ? अपनी राय जरूर लिखिएगा comment सेक्शन में। दोस्तों देखते हैं आपको क्या लगता है कि कौन राष्ट्रपति बनेगा। एक और खबर की माने अमेरिकी सीनेटर ने कहा, भारतीयों के लिए ग्रीन कार्ड वेटिंग लिस्ट 195 साल से भी अधिक। जी हां दोस्तों, रिपब्लिकन पार्टी के एक शीर्ष सीनेटर ने कहा कि भारतीय नागरिकों को स्थायी निवासी प्रमाण पत्र या ग्रीन कार्ड हासिल करने के लिए लंबा इंतजार करना पड़ रहा है। उन्होंने अपने सीनेटर साथियों से इस समस्या का निदान करने के लिए एक विधायी प्रस्ताव लाने की अपील भी की। ग्रीन कार्ड को आधिकारिक तौर पर स्थायी निवास कार्ड कहा जाता है। अमेरिका में प्रवासियों को यह दस्तावेज एक सबूत के तौर पर दिया जाता है कि उसे स्थायी तौर पर वहां रहने का विशेषाधिकार हासिल है। आपको बता दें, सीनेटर माइक ली ने बुधवार यानी 22 जुलाई को कहा कि मौजूदा ग्रीन कार्ड नीति में आव्रजकों के बच्चों के लिए कुछ नहीं है, जिनके माता पिता जिनकी मौत हो चुकी है कि ग्रीन कार्ड आवेदन को अंततः अस्वीकार कर दिया गया था क्योंकि उनके पास नौकरी नहीं थी। ली ने सीनेटर में कहा, Bharat से अभी आने वाले किसी भी व्यक्ति को EB-3 green card हासिल करने के लिए 195 साल लगने वाले हैं। जी हां दोस्तों, तो ये बड़ी खबर थी। एक और खबर की माने तो अब सेना में महिला अफसर भी पा सकेगी स्थायी कमीशन, रक्षा मंत्रालय ने दी ये मंजूरी। जी हां दोस्तों, ये भी बड़ी खबर है। एक भारतीय सेना में महिलाओं के स्थायी कमीशन को केंद्रीय रक्षा मंत्रालय की ओर से आधिकारिक तौर पर मंजूरी दे दी गई है। जी हां दोस्तों, सही सुना आपने। गुरुवार को सरकार की ओर से जारी किए गए स्वीकृति पत्र के बाद अब सेना में विभिन्न शीर्ष पदों पर महिलाओं की तैनाती हो पाएगी। इस आदेश के मुताबिक शॉर्ट सर्विस कमीशन की महिला अधिकारियों को भारतीय सेना के सभी 10 हिस्सों में स्थायी कमीशन की इजाजत दे दी गई है। यानी अब army air defence, signal engineer, army aviation, electronics, mechanical engineering, army service corps, army ordnance corps और इंटेलिजेंस कॉर्प्स में भी स्थायी कमीशन मिल पाएगा। इसके साथ साथ जज and advocate general, army educational corps में भी ये सुविधा मिल पाएगी। जी हां दोस्तों, अगर आपको लगता है कि बिल्कुल सही कदम उठाया गया है सरकार की ओर से और महिलाओं को भी उनका हक मिल रहा है दोस्तों, तो और इसका अगर आप समर्थन करते हैं तो comment सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा कि आप 0 से 100% के बीच कितने प्रतिशत समर्थन करते हैं सरकार के इस कदम का। एक और खबर की माने तो राफेल की ताकत बढ़ाने के लिए Bharat खरीद रहा है खतरनाक हैमर मिसाइल। जी हां दोस्तों, चीन के साथ वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चल रहे तनाव के बीच Bharat अपनी सैन्य ताकत को मजबूत करने में लगा हुआ है। Bharat इस वक्त तीनों सेनाओं, खासकर वायु और थल सेना को पूरी तरह मजबूत देने की कोशिश में है। यही कारण है कि 29 जुलाई को फ्रांस से Bharat आने वाले 5 राफेल लड़ाकू विमानों को और ज्यादा शक्तिशाली बनाने के लिए Bharat सरकार फ्रांस से हैमर मिसाइलें खरीद रही है। जी हां दोस्तों, बड़ी खबर थी ये। इससे जुड़ी एक और खबर बता दें, केंद्र सरकार द्वारा सशस्त्र बलों को तत्काल खरीदारी के लिए दी गई आपातकालीन शक्तियों के तहत हवा से सतह पर लगभग 60 से 70 किलोमीटर तक के लक्ष्य पर मार करने वाली हैमर मिसाइल का आदेश दिया जा रहा है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि ये मिसाइल का ऑर्डर आपातकालीन रूप में दिया गया है। जी हां दोस्तों, ऐसे में आपकी क्या राय है जरूर बताइएगा और किस प्रकार से China को हम सबक सिखा सकते हैं राय जरूर दीजिएगा दोस्तों। एक और खबर की माने तो बनारस से खबर आ रही है दोस्तों, अब नहीं लगेगा काशी के घाटों पर पूजा आरती का टैक्स, वापस होगा तुगलकी फरमान। जी हां दोस्तों, धर्म नगरी वाराणसी में गंगा के घाटों पर परंपरागत तरीके से पूजा पाठ, धार्मिक कार्य एवं कर्म कांड कराने पर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा। प्रदेश के पर्यटन, संस्कृति एवं धर्मार्थ कार्य राज्य मंत्री यानी स्वतंत्र प्रभार डॉक्टर नीलकंठ तिवारी ने बताया कि घाट के पंडा समाज को चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, उनसे कोई भी टैक्स नहीं लिया जाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि वाराणसी नगर निगम घाटों पर सांस्कृतिक आयोजन के लिए प्रतिदिन 4000 रुपए, धार्मिक आयोजन के लिए 500 रुपए प्रतिदिन व सामाजिक कार्य के लिए 200 रुपए प्रतिदिन लेने की बात थी। ये शुल्क 1 से 15 दिनों तक चलने वाले आयोजनों के लिए था। इसके अलावा 15 दिन से लेकर 1 साल तक चलने वाले आयोजनों पर वार्षिक शुल्क के रूप में 5000 रुपए था, जिसको अब पूरी तरह से माफ कर दिया गया है दोस्तों। ऐसे में अगर आप मानते हैं कि ये बिल्कुल सही कदम उठाया गया है प्रधानमंत्री मोदी की ओर से, तो उनको आप बधाई जरूर दीजिएगा दोस्तों comment सेक्शन में लिख के, और आप कितना समर्थन करते हैं जरूर बताइएगा। एक और खबर की माने तो ये 16 कंपनियां चलाना चाहती हैं प्राइवेट ट्रेनें, टाटा अडानी रेस में नहीं है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें सूत्रों के मुताबिक 16 निजी कंपनियों में से 11 कंपनियों ने प्राइवेट ट्रेन के परिचालन बोली में हिस्सा लिया है। कई बड़ी कंपनियों के नाम पर सामने आए, जिसमें IRCTC प्रमुख है। इसके अलावा GMR समूह और भी बहुत सारे जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर दोस्तों। एक और खबर की माने तो अमिताभ बच्चन ने खुद अपनी कोरोना रिपोर्ट जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही थी कि उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है, जो कि पूरी तरह सरासर गलत है। दोस्तों, अमिताभ बच्चन ने खुद आकर के बोला है कि लोग सोशल मीडिया पर गलत खबर फैला रहे हैं कि मेरी कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आ गई है, जो कि अभी तक ऐसा नहीं है। तो कृपया करके फेक न्यूज पर विश्वास ना करें दोस्तों, और आपको सच्ची खबर चाहिए हमेशा, इसलिए हम आपको स्क्रीनशॉट के साथ में सब खबरें दिखाते हैं ताकि आपको भी भरोसा बना रहे। तो इसके लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो कृपया करके सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है वो हमें comment सेक्शन में लिख के बताइएगा कि उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, ताकि हमें पता चले कि हमारे अपने कितने सब्सक्राइबर हैं। एक और खबर की माने तो योगा को स्कूलों में नहीं किया जा सकता अनिवार्य, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। जी हां दोस्तों, एक और खबर की माने तो रेलवे स्टेशन पर नहीं फैलेगा कोरोना वायरस, यात्रियों को मिलने लगी एयरपोर्ट जैसी सुरक्षा। जी हां दोस्तों, अब आपको रेलवे स्टेशनों में कोरोना वायरस का डर नहीं सताएगा। यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए रेलवे स्टेशनों पर एयरपोर्ट जैसी सुरक्षा दी जा रही है। टिकट लेने से लेकर सभी काम बिना किसी के संपर्क में आए किए जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, एक और खबर की माने तो शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती ने कहा कि अयोध्या में राम मंदिर के भूमि पूजन के लिए 5 अगस्त का दिन शुभ मुहूर्त नहीं है। जी हां दोस्तों, ये बड़ी बात कही है उन्होंने। देखते हैं अब आगे क्या होता है, प्लान चेंज होता है या नहीं, जैसा भी होगा आपको हम तुरंत बताएंगे। एक और खबर की माने तो पत्रकार विक्रम जोशी के परिवार से मिलने गए जनरल वीके सिंह। जी हां दोस्तों, एक और खबर की ओर चले तो एनकाउंटर में मारा गया विकास दुबे का साथी प्रभात मिश्रा नहीं था नाबालिग, स्कूल की टीसी में उम्र का हुआ खुलासा। जी हां दोस्तों, ये बड़ा खुलासा हुआ है जिसमें अब तक की जो अटकलें लग रही थी कि प्रभात मिश्रा नाबालिग है, लेकिन अब टीसी से खुलासा हो गया है कि वो बालिग था। जी हां दोस्तों, एक और खबर की माने तो मध्य प्रदेश से खबर आ रही है कि कांग्रेस को फिर झटका, विधायक नारायण पटेल ने दिया इस्तीफा, भाजपा में हो गए शामिल। जी हां दोस्तों, ये बड़ी खबर थी और ये अब तक का तीसरा इस्तीफा है इस महीने का। ऐसे में दोस्तों आप विधायक नारायण पटेल को भारतीय जनता पार्टी में आने पर उनका स्वागत जरूर कीजिएगा दोस्तों, comment सेक्शन में लिखकर उनको बधाई जरूर दीजिएगा। देखते हैं कौन देता है बधाई। एक और खबर की माने तो भारतीय क्रिकेट जगत ने चहल को दी उनके 30वें जन्मदिन की बधाई। एक और खबर की ओर चले तो केजरीवाल दिल्ली में वही कर रहे हैं जो पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी ने किया। जी हां दोस्तों, गौतम गंभीर का ये बड़ा दो टुक बयान केजरीवाल को लेकर, क्या आप भी यही मानते हैं दोस्तों कि पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी और दिल्ली में केजरीवाल सरकार एक जैसा कार्य कर रही है? क्या आपको लगता है? जरूर बताइएगा। एक और खबर की माने तो आईपीएल में खेलने वाले अपने सभी खिलाड़ियों को एनओसी देगा न्यूजीलैंड क्रिकेट। जी हां दोस्तों, एक और खबर की ओर चले तो एलआईसी दे रहा है सस्ते में घर खरीदने का मौका, इन ग्राहकों को सीधा मिलेगा फायदा। जी हां दोस्तों, कोरोना संकट काल में घर खरीदना बेहद आसान हो गया है। दरअसल कई बैंक और हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों ने होम लोन पर ब्याज दर कम कर दी है। कोरोना काल में कई बैंकों ने 2 से 3 बार ब्याज दर में कटौती की है। इस लिस्ट में भारतीय जीवन बीमा निगम की कंपनी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड का नाम भी शामिल हो गया है। दरअसल LIC housing finance ने होम लोन की ब्याज दर में एक बार फिर से कटौती कर दी है। जी हां दोस्तों, अब होम लोन लेने वाले नए ग्राहकों के लिए ब्याज दर 6.90% हो गई है। LIC housing finance की यह अब तक की सबसे निम्न ब्याज दर है। जी हां दोस्तों, जिन ग्राहकों का सिविल स्कोर 700 अथवा इससे अधिक होगा उन्हें इस दर पर होम लोन उपलब्ध कराया जाएगा। तो दोस्तों, आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिनका सिविल स्कोर 700 या 700 से अधिक है, वो हमें comment सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा, ताकि आपके लिए हम डिटेल में आपके लिए खबर लेकर आएंगे कि कैसे आप पा सकते हैं घर। एक और खबर की माने तो टाइम टेबल बदलने की तैयारी में रेलवे ने 100 ट्रेनों का संचालन भी हो सकता है बंद। जी हां दोस्तों, माफ करिएगा, 100 ट्रेनों का संचालन है ना कि 300 का। आपको बता दें, भारतीय रेलवे ट्रेनों की समय सारिणी टाइम टेबल में बड़ा बदलाव करने जा रही है। रेलवे ये कदम ट्रेनों के समय पर संचालन को सुनिश्चित करने के लिए उठा रहा है। हालांकि सूत्रों का कहना है कि यह नई समय सारिणी कोरोना वायरस की वजह से बनी स्थिति के सामान्य होने के बाद ही लागू किया जाएगा। अभी रेलवे केवल विशेष ट्रेनों का ही संचालन कर रहा है। साथ ही मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार रेलवे ऐसी 100 ट्रेनों के संचालन को भी बंद करने की तैयारी में है जिनकी खास मांग नहीं है या जिनमें आधे से ज्यादा सीटें खाली है। बता दें कि कोरोना वायरस के चलते रेलवे समेत यातायात के सभी साधन बुरी तरह से प्रभावित हैं। जी हां दोस्तों, ऐसे में आप में से कितने ऐसे लोग जो सफर करने वाले थे जरूर बताइएगा। एक और खबर की माने तो अमेज़न ने Bharat में बढ़ाया कारोबार, 10 बड़े सप्लाई सेंटर खोले हैं। जी हां दोस्तों, अगर आपको भी इन सप्लाई सेंटरों में जॉब करना है दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आप लोग घर बैठे हुए हैं और आप लोगों को जॉब करना है तो comment सेक्शन में लिख के बताइएगा, हम आपके लिए इससे जुड़ी खबर लेकर आएंगे कैसे आप पा सकेंगे जॉब। एक और खबर की माने कोरोना नियमों की अनदेखी पर झारखंड सख्त, मास्क नहीं पहना तो लगेगा 1 लाख रुपए का जुर्माना। जी हां दोस्तों, अंतिम खबर की अगर हम बात करें तो सचिन पायलट तो स्पाइस जेट अमेरिका के लिए भरेगी उड़ान, ऐसा करने वाली देश की पहली बजट एयरलाइन। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबरें कैसी लगी? आशा करता हूं अच्छी लगी होगी। अगर जरा भी ये खबर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को अभी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय Bharat. और दोस्तों इस वीडियो को पूरे Bharat में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखते हैं।